आज के इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं Adani Wilmar स्टॉक के बारे में। इसके फंडामेंटल को थोड़ा बहुत डिस्कस करने के बाद ओवरऑल सारा डिस्कशन टेक्निकल पे ही होने वाला है। इस स्टॉक को लेकर के मैक्सिमम मैसेज हमने WhatsApp के थ्रू रिसीव किया है और लगभग हर किसी के क्वेरी को हमने WhatsApp पे रिप्लाई देने का काम किया है। इस समय ये स्टॉक 360 के आसपास पे ट्रेड होते हुए दिख रहा है, जहां इसका आईपीओ लिस्टिंग लगभग 222 के आसपास का था। वहां से इस स्टॉक में वन साइडेड अप ट्रेंड दिखा और उसके बाद इस समय स्टॉक करेक्शन होते हुए दिख रहा है। आखिर इस स्टॉक में गिरावट क्यों दिख रही है, किस लेवल तक के गिरावट दिखेंगे और फंडामेंटली कैसा है, सारा डिस्कशन मैं करने वाला हूं। और इससे पहले भी जितने भी WhatsApp के क्वेरीज थे सबको हमने रिसॉल्व किया है। पर्सनली मैंने कहा था कि तीन सौ तिरासी यानी तीन सौ तिरासी के आसपास के प्राइस पे ये स्टॉक कंसोलिडेट हो रहा है। अगर तीन सौ पंचानवे के ऊपर की क्लोजिंग देती है तो चार सौ चालीस, चार सौ पचास तक के टारगेट्स दिखेंगे और अगर चार सौ बीस के ऊपर कंपनी सस्टेन करती है ये स्टॉक तो आपको सात सौ तक के भी लेवल्स देखने को मिलेंगे। एज लाइक that जैसे हमने सोचा था वो नहीं हुआ और तीन सौ तिरासी के कंसोलिडेशन के बाद चूंकि ओवरऑल मार्केट सेंटिमेंट बियरिश है, जिसके बाद स्टॉक में गिरावट दिखी और इस समय जो इस स्टॉक का तीन सौ पचास का जो सपोर्ट है उसको कंटिन्यूअस दो बार रिस्पेक्ट करते हुए दिखी है और इस बार उस लेवल से मात्र दस पॉइंट ऊपर ट्रेड होते हुए दिख रहा है। ये कॉमन सेंस की बात है कि जिस किसी बंदे ने दो सौ साठ के आसपास लिया होगा, तीन सौ के आसपास लिया होगा, चूंकि ओवरऑल एटमॉस्फेयर बियरिश होने के कारण वो लोग भी प्रॉफिट बुकिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके कारण इस स्टॉक में गिरावट आते हुए दिख रही है। बहुत सारे लोगों को की क्वेरी ये थी कि सर हमने चार सौ पे बाई किया है, इस समय मुझे क्या करना चाहिए। तो पर्सनली मैं उन सभी इन्वेस्टर और शॉर्ट टर्म ट्रेडर से ये कहना चाहूंगा कि अगर आपने किसी स्टॉक को बाई किया है तो दो तीन चीजें आपको जाननी होगी। पहला कि आपका होल्डिंग होरिजन क्या है, आप मैक्सिमम कितने टाइम तक होल्ड कर सकते हैं। दूसरा कि आपका रिस्क एप्टीट्यूड कितना है, इस शेयर में आप मैक्सिमम लॉस कितना बुक कर सकते हैं, वो पहले से आइडेंटिफाई होना चाहिए कि हाँ मैं इतना लॉस ले सकता हूं। और तीसरी बात, अगर आपके डिफाइंड लॉस इस स्टॉक के अंदर आ गए, हिट हो गए, तो आप एग्जिट करिए, चूंकि जो भी टारगेट प्राइस है उसका ड्यूरेशन आप देखेंगे तो मोर देन थ्री मंथ है, या फिर जो चार सौ पचास का टारगेट था वो अगर सस्टेन तीन सौ पंचानवे के ऊपर था उसके बाद का टारगेट था। ये चीज बहुत सारे बायर और शॉर्ट टर्म ट्रेडर नहीं समझते हैं। तो मार्केट के अंदर ट्रेडिंग करने से पहले टेक्निकल का जो बेसिक है, support and resistance, moving average, RSI, ये सब जानकर ही ट्रेडिंग करें। और बहुत सारे कंटेंट यूट्यूब पे आपको।